आज आपका दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं। ये आपका है question number 6, जो 2.2 का लास्ट क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं क्या है। यहाँ पे बोल रहा है जयदेव और महादेव पिकनिक पर गए, उनकी माँ ने उन्हें 3 लीटर दूध एक बोतल में दी। महादेव ने कुल दूध का 2/3 भाग एवं शेष दूध जयदेव ने पिया। देखिए दोस्तों क्या होता है कि दो भाई हैं, ठीक है, या दो दोस्त होंगे, कोई भी हो सकते हैं, समझें। अब क्या करते हैं, वो दोनों जाते हैं पिकनिक पे, ठीक। अब वो वाला पिकनिक नहीं है, ये छोटा मोटा पिकनिक है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि ये पिकनिक पर जा रहे होते हैं तो इनकी माँ जो होती है, किनकी माँ, यहाँ पे देखिए, मतलब उन्हीं की माँ, यानी ये दोनों भाई ही होंगे, ठीक है। तो उनकी माँ देती है दूध, और दूध की जो कुल मात्रा होता है वो होता है 3 लीटर। मतलब 3 लीटर क्या करती है, एक बोतल में दूध को भर देती है और दे देती है, ठीक। अब वो दोनों चले गए पिकनिक पे, तो यहाँ पे क्या होता है कि दूध को, ये जो आपका महादेव है, जितना दूध था उसको क्या किया, 3 पार्ट में बांट लिया, और 2 पार्ट क्या किया, खुद पी गया, ठीक है। और जो बच गया शेष, उसको कौन पिएगा आपका, वो पिएगा जयदेव, ठीक है। अब यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन है वो पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, चलिए देखते हैं। पूछ रहा है महादेव ने कितना दूध पिया, ठीक है। आपका क्वेश्चन पूछ रहा है महादेव ने कितना दूध पिया, बताओ। तो देखिए यहाँ पे आपको बताने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ये आपका question number 1, महादेव, आपको पता है कि कुल दूध की मात्रा था कितना, ठीक है। तो देखिए कुल दूध की मात्रा कितना था, कुल दूध की मात्रा कितना था दोस्तों, 3 लीटर था ना। अब महादेव कितना भाग पी लिया था, महादेव ने कुल 2/3 भाग पिया, ठीक है, इतना ही ना पिया था। अब बात आता है कि महादेव कितना पिया, तो यहां से आप लिख देंगे क्या, महादेव के द्वारा पिया गया दूध की मात्रा कितना था बताइए, टोटल दूध कितना था, 3 लीटर। अब इसी में से ये कितना पीता है, 3 लीटर का ही 2/3 भाग, तो 3 लीटर का क्या कर देंगे, 2/3, तो काटिए, ये 3 ये 3 कट गया, बचा क्या, 2 लीटर, यानी कि 2 लीटर दूध कौन पीता है दोस्तों, महादेव पी लेता है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं question number दूसरा पूछ रहा है आपका, दूध की कुल मात्रा का कितना भाग जयदेव ने पिया। जब बताइए कि ये 2/3 भाग ये पी लिया था, तो जो बच गया उसको कौन पिएगा, जयदेव, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ये question number 2 को बनाने के लिए आपको जानना पड़ेगा कि ये देखिए, ये जो आपका दूध था इसको अगर देखा जाए कि संपूर्ण, तो संपूर्ण ये अपने आप में कितना होगा, ये आपका होगा एक यूनिट। क्योंकि देखिए भिन्न का मतलब क्या होता था, भिन्न वह संख्या होता था जो कोई एक संपूर्ण चीज के छोटे से टुकड़े को क्या करता था, बताता था या इसको रिप्रेजेंट करता था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि एक संपूर्ण चीज आपका होगा क्या, दूध, ठीक है। और कोई भी संपूर्ण चीज अपने आप में क्या होता है, एक होता है, या उसी को अगर आप यूनिट में मानेंगे तो एक यूनिट होता है, ठीक है। और उसी को हम क्या करते हैं, छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट करके बात करते हैं, ठीक है। उसी को हम क्या बोलते हैं, भिन्न बोलते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि ये जो दूध की कुल मात्रा है उसका कितना भाग जयदेव ने पिया, ठीक है। तो सबसे पहले हम मानेंगे कि दूध की कुल मात्रा होगा कितना, चलिए माना कि दूध की कुल मात्रा बराबर एक यूनिट, एक इकाई, ठीक है दोस्तों। अब मान लिए हैं। <coughs> चलिए देखते हैं। अब इसमें से देखिए ये जयदेव कितना पी लिया था आपका, सॉरी महादेव कितना पिया था, दो बटा तीन भाग, ठीक है। तो यहां से देखिए, अब देखिए ये बच कितना गया है, यानी कि इसी में से हम बोल सकते हैं कि जो बचा होगा उसी को क्या पिएगा, कौन पिएगा, वो पिएगा आपका जयदेव। तो यहां से आप निकाल लीजिए, जयदेव द्वारा पिया गया दूध का भाग। अब कितना पिएगा, देखिए टोटल दूध था कितना, एक यूनिट, ठीक है। तो अगर इसको आप बनाना चाहेंगे तो क्या कीजिएगा, यहां लिख दीजिए कुल दूध माइनस किसका, महादेव द्वारा पिया गया दूध, ठीक है, यानी दूध का भाग। अब महादेव कितना पीता है आप ही देखिए, टोटल मेरा है कितना, एक यूनिट, एक है ना। अब आपका देखिए एक था, अब एक में से ये क्या कितना पीता है, वो जो आपका महादेव था वो दो बटा तीन क्या किया था, पी लिया था, ठीक है। अब इसको क्या कीजिएगा, आप सब्ट्रैक्ट कीजिएगा, तो ये आपका क्या है, एक यूनिट है। अब देखिए ये दोनों का आप एलसीएम निकालिए, तो एक और तीन का एलसीएम तीन आएगा। अब एक का पहला में तीन कितना बार में आएगा, तीन बार में, तो यहाँ से भी एक तिया तीन माइनस तीन का पहला में तीन एक बार में, तो यहाँ से दो एकम दो। अब तीन में से अगर आप दो घटाइएगा तो आपका कितना बचेगा, एक, और ये नीचे कितना था तीन, यानी ये एक बटा तीन भाग को किसने पिया दोस्तों, ये आपका पी लिया जयदेव। और अगर आप इसको शॉर्ट में निकालना चाहें तो आप ही देखिए यहाँ पे कितना भाग पी रहा है, दो बटा तीन, तो टोटल कितना था आपका तीन भाग, जिसमें से दो भाग कौन पी लिया आपका महादेव। तो जयदेव कितना पिया होगा बताइए, जो बच गया तो यहाँ पे बचा कितना, एक, कितना में से तीन, मतलब ये एक बटा तीन भाग को कौन पिएगा, यह आपका पिएगा जयदेव। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you.